तो आज अभी नीचे जानी कोशिश कर रहे हैं तो आज है बर्साथ का पहला दिन और आज ही बारिस शूरू हुई है कल पर हुआ थे थोड़ा थोड़ा तो आज कुछ ज्यादा ही है आज सुबा से बारिस हुई है और चारो तरह भारा बहुंत हो चुका है और काफी अच्छा लाग रहा है चारों तरफ हमारे सोला जून को खूलने वाले थे अच्छा लेकिन अब सोला से 26 हो गया है तो आज है पचीज तारीक तो कल खूलने वाले हैं इसलिए आज लास्ट लास्ट ब्लॉक बना रहा हूं फिर कल से तो इस्कूल को चलू हो और यह है हमारे मुहले की सुन्दर्ता देख सकते हो पूरा चारों तरफ वाह क्या स्थीन है अभी मैं अपने दूसरों के घर के बाहर में अभी बैठा हूं अकेला बेरो जार और कोई दोस्ता तो है नहीं अभी और अकेला बैठा हूं यहां पे पढ़ाई लिखाई में ध्यान लगाओ आईये वाईयस बनो और देश को समाल अभी हम लोग जा रहे हैं नहाने के दिए मैं नहाऊंगा मैं सुबह से नहाचुका हूं और यह लग नहाएंगे तो साथ में जाऊंगा और अभी तो पूरा मस्त दिख रहा है सभी तरफ कच्च तभी थोड़ा गिला है इसी जे थोड़ा अच्छा भी लग रहा है उतना खराब नहीं लग रहा है पूरा चारत रफ तो पिछले वाले वीडियो में कांतप्रसाद वाले वीडियो में अभी 700 वी वा चुका है आने वाला है लगभग 600 से उपर हो गया है और काफी खुसी ह उसमें मेरे चैनल का सबसे वारल वीडियो में अभी वा चुका है और क्या ही बताओं अभी सिधा जा रहे हैं वहीं तलाव इधर वाले में पिछली बार गये थे अभी इधर वाले में जाएंगे सुबे से पानी गिर रहा था और सिर्फ अभी रुका है साड़े ग्यारा बजे है अभी और सुबे से गिर रहा थे सुबे से तो खेत में कुछ इतना पानी भरा है अभी तो सोख लेगा पूरा पानी अभी पहुंच चुक है तालाब और इधर तालाब है मेरे जस्त पीछे और इतना सुंदर है अभी के सीन में पानी पूरा खराब कर दे हैं लोग कूद कूद के और आज फिर से आप पानी चालू हो चुका है और मैं तो अभी ठाते में हूँ जो कि इसका है इसका तो गाई सावाया हो तो कम से आम हाद पर दो लेता हूँ तो नहीं आता हूँ तो गाई सब यह लोग नहा चुक है और अब हम जा रहे हैं तो इनका कच्छा यहां पर रखे थी इसको ना भीगे करके तो जब मैं हाथ पर धोने गया था तभी इनका कच्छा वहां पर गीर गया सिढ़ीक पास तो भीग अपर यहां पर हाथ में पकड़े हैं और यह भी हमारे इंस्टाग्रामर है एक से ग्रील बनाते हैं कौन ही है लोग कहां से आते हैं अभी तो मैं घर आ चुका हों और हाथ पर धोने का मतलब ही नहीं हुआ वापस खराब हो तुका है तो अभी यहां पर घर में दो लेते हैं पानी तो है बहुत अभी तो चलिए अभी हाथ पर धोतु कहां सिर्फ अपैल है बाद में मिलते हैं आपसे तो अभी दिन के डेड़ बत चुके हैं और अभी मैं जस्ट खाना पी नखा के निकल चुका हम बहार तरप और अभी जस्ट पापाजी का अभी खेट जाना है और खेट में जो पानी है उसको निकालना है अभी खेट की तरफ जा रहे हैं यहां पर पहुंच चुके हैं और साइकिल को हमने वहां पे छोड़ा है और हम लोग चलते हुए जाएंगे क्या जाएंगे या रहे हैं और यह वाला आम का पेट है फहले यह खाने आते थे लेकिन इस बार नहीं आया था वहां पर जो एक पेट दिक रहा यहां पढ़े तो वहीं पेड़ के पास अपना खेत है तो उसी तर्व जा रहे हैं और यहां पर सामने में एक नाला है छोटा सा कि यह वाला जो खेत है यह हमारा ही है और पानी तो थोड़ा-थोड़ा है तो इसको निकालने की जौरत नहीं है वह जो उस वाले खेत में था उतना पानी भरा होता तो निकालना पड़ता लेकिन अभी तो बहुत कम पानी है तो इस निकालने की आप सकता नहीं है बिल्कुल भी तो घाइस अभी जल्दी जल्दी ब्लॉगिंग के चकर में अभी फावडे को वहां और यह अभी आपको नए दीखेगा बाद में आते टाइम लें चाक और अभी जा रहा है हम लोग नाले के पास इहरे में है तो वह जा रहा है और चलिए चलते हैं सिधा नाले के पास शेश een बूरा गिला-गिला है सबी तरफ और यह वाला मौसम मेरा फेवरेट है और यह भी आ रहा है बेचारा सीन पूरा जंगल टाइप का है और यहां से आवाज आ रहा है पानी का पता नहीं मेरा आवाज आ भी रह यह नहीं कि ओ भाई इधर तो बहुत सारा पानी है कि फोटे नदी की तरह लग रहा है तो गाई सभी नीचे जाने कोशिश कर रहे हैं यहां पर रास्ता बहुत के हैं खराब है क्या पता की सल सकते हैं यहां पर तो अभी जा रहे हैं तो गाई अभी गिर चुका हूं यहां पर मैं पूरा और मोबाइल पर भी लग चुका है कि अब जैसे ही मैं उत्रा यहां पर तो यहां पर फिसल गया था तो अभी तो ठीक हूं और पैर भी थोड़ा चपल खराब हो गया था पूर यहां पर देच सकते हो और चार दिन पहले जब मैं यहां पर आया था अपने खेतों के कांटों को जलाने के लिए तब इस तरह पाया था तो थोड़ा सा पानी था और अभी चार-पांद दिन के अंदर में ही देख सकते हो कितना पानी है पूरा चारो तरफ और अभी ज्यादा अच्छा लग रहा है उस दिन से तो अब चलिए चलते हैं एक और यहां पर डेम टाइप का है आपको दिखाते हैं जैसा सोचा था तो गाई जैसा सोचा था वैसा बिल्कुल भी नहीं है यह वहां तो खेत का पानी है इसलिए तो अब क्या ही कर सकते हैं अब चलिए यह थोड़े यहां पर शील करेंगे फिर घर नाले से बाहर आ चुके हैं नाले से नाले तरफ से बाहर आ चुके हैं और यह भी आ रहा है अब सीधा चलेंगे घर की तरफ और पानी थोड़ा थोड़ा शुरू हो चुका है यहां पर साथ आपको दिख रहा होगा थोड़ा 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 तो अभी काम आएगा च्छाता और वह पकड़ है दोनों च्छाते को तो आज के ब्लॉग में इतने ही गाइस आई ब्लॉग आपको पसंद आया हुगा पसंद आया तो लाइक करना चैनल पर नहां सब्सक्राइब करना और मिलते हैं किसी नए वीडियो में नए व्लॉग में तब तक लिए जय हिन जय भारत बाए